अनमोल अंबानी और ख्रिशा शाह की हुई शादी तस्वीरे मचा रही इंटरनेट पर धमाल उद्योग पती अनिल अमबानी और पतनी टीना के बड़े बेटे अनमोल अमबानी ने 20 फरवरी को मुंबई में ख्रिशा शाह के साथ शादी कर ली है दोनों की शादी को लेकर कई दिनों से चर्चा चल रही थी और अब दोनों के रास्ते एक हो चुके हैं इंस्टाग्राम पर शेयर की गई शादी की तस्वीरों में निता अंबानी और इशा अंबानी भी नजर आयें शादी कथित तौर पर अनिल अंबानी के कफ प्रेड होम सीव विंड में हुई जिसमें कई हस्तियों ने भाग लिया मुंबई में हुई इस आलिशान शादी में कई बड़ी हस्तियों ने शिर्कत की थी इन में से एक बच्चन परिवार भी था जिसमें अमिताब बच्चन क्रीम कलर की शेरवानी और पगड़ी पहने नजर आएं वहीं स्वेता बच्चन ने अपनी मा जया बच्चन और बेटी नव्या के साथ एक बेहत खुबसूरत फोटो शेयर की जिसमें बच्चन परिवार की तीन पीडियों को साथ में देखा जा सकता है इस फोटो को बॉली हुट के हस्तियों संग फैंस का प्यार भी मिल रहा है जोया अक्तर, महीम कपूर, डिजाइनर अबू जानी संग कई फैंस ने कमेंट बॉक्स में हाट इमोजी भी शेयर की और कुछ ने जया स्वेता और नव्या के आउट्फिट्स की तारिव भी की मालूम हो, प्री वेटिंग सेलिब्रेशन पिछले हफते शुरू हुआ था जिसकी तस्वीरें शोशल मीडिया पर वाइरल हो चुकी थी वहीं अरब पत्ती मुकेश अंबानी की पत्नी नीता अंबानी ने अपने भतीजे अनमोल अंबानी की शादी में शाही जात्य पोशाक में शानदार उपस्थिती दर्ज कराई जहां इस मौके के लिए टीना अंबानी ने रेड और ब्लैक कलर का लहंगा पहना वहीं नीता अंबानी ने गुलाबी रंग का आउटफिट चुना बताते चले अनमोल और खृषा अपने परिवारों के माध्यम से मिले थें और फिर एक दूसरे के साथ काफी समय बिताने के बाद उन्होंने शादी का फैसला लिया उनके करीबी दोस्त ने बताया कि अनमोल खृषा के सामाजिक सक्रियता से काफिया करसित थें वहीं मीडिया रिपोर्ट्स की बात करें तो अनमोल अमबानी ने दिसमबर 2021 में खृषा सा से करीबी दोस्तों और परिवार के सदस्यों के बीच सगाई की थी आपका क्या खयाल है इस शादी को लेकर हमें कमें सेक्शन में जरूर बताएं आज के लिए बस इतना ही मनुरंजन के दुनिया के बाकी खबरों को जानने के लिए देखते रहें देशित नियूज